Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 22 के क्वेश्चन पेपर में एक क्वेश्चन फिजिक्स का, एक क्वेश्चन केमिस्ट्री का और एक क्वेश्चन बायोलॉजी का बोनस होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, लेकिन इनके Bonus marks सभी कैंडिडेट को नहीं मिलेंगे। NTA ने अपने public notice के जरिए ये नोटिस कर दिया है कि Bonus marks किन किन कैंडिडेट को कौन कौन सी कंडीशन में मिलेंगे। मैं आपको यहाँ पर NTA के उस public notice के बारे में भी बताऊँगा और फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के बोनस क्वेश्चन के मार्क्स कौन कौन से कैंडिडेट को मिलेंगे उसके बारे में भी बताऊँगा, वो भी प्रूफ के साथ में। तो इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इसी साल MBBS, bds course में admission लेना चाहते हैं तो ऑल इंडिया, स्टेट, ayush और वेटनरी Counseling के लिए मैंने गाइडेंस बुक तैयार कर दी है और इसमें आपको admission के लिए काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। इसमें seat matrix, fees structures, cut off वगैरह सभी के बारे में जानकारी दी गई है। और इसमें सबसे अच्छी ये है कि इसमें चॉइस लिस्ट भी दी गई है। MBBS, bds सभी कोर्सेज के लिए इसमें चॉइस लिस्ट भी दी गई है, जिससे, जिसकी हेल्प से आप चॉइस फिल कर सकते हैं। इसमें स्टेट वाइज, state quota की बुक में state wise cut off, tuition fees, choice list, even service bond के बारे में भी जानकारी दी गई है। पूरी बॉन्ड्स, हर एक स्टेट के बॉन्ड के बारे में भी जानकारी मैंने दे दी है। इसमें ओपन कोटा के बारे में भी जानकारी दे दी है। जो ओपन कोटा के स्टेट्स हैं, जिन कैंडिडेट के अच्छे मार्क्स नहीं है, private में admission लेना चाहते हैं, डीम्ड में admission लेना चाहते हैं, कहाँ उनका admission होगा, तो ये सभी कोर्सेज के लिए इसमें जानकारी है। तीन प्रकार की बुक है, तीनों में आप इनकी हेल्प ले सकते हैं Counseling के लिए। तो आइए अभी हम बात करते हैं Bonus marks के बारे में। तो सबसे पहले फिजिक्स का क्वेश्चन है, तो ये NTA ने क्लियर कर दिया है कि सेक्शन 1 के अंदर जो भी क्वेश्चन है अगर वो बोनस हो जाता है तो सभी कैंडिडेट को मार्क्स मिलेंगे, Bonus marks, चाहे किसी कैंडिडेट ने उसको अटेम्प्ट किया है या नहीं किया है। गलत कर दिया है तो भी मिलेंगे, सही किया है तो भी मिलेंगे, अटेंड नहीं किया है तो भी मिलेंगे। सभी कैंडिडेट को Bonus marks मिलेंगे। सेक्शन ए के अंदर जो भी क्वेश्चन आता है बोनस होता है। लेकिन सेक्शन बी के अंदर अगर कोई क्वेश्चन बोनस हो जाता है तो ये उसी कैंडिडेट को मार्क्स मिलेंगे जिन कैंडिडेट ने इसको अटेम्प्ट किया है। दोबारा से बता देता हूँ, सेक्शन बी के अंदर अगर कोई क्वेश्चन बोनस हो जाता है तो उसी कैंडिडेट को मार्क्स मिलेंगे, Bonus marks, जिसने इसको अटेम्प्ट किया है, सभी को नहीं मिलेंगे।
ये बिल्कुल कंडीशन NTA ने अपने public notice के जरिए बता दिया है। मैं लास्ट में आपको public notice भी दिखा दूंगा और उसके इंस्ट्रक्शंस भी दिखा दूंगा। अब जो ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, ये जो फिजिक्स का क्वेश्चन है ये बोनस है और सेक्शन ए में है। जो ये आप देख रहे हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल वाला जो क्वेश्चन है वो सेक्शन ए में है और ये बोनस है। तो इस क्वेश्चन के Bonus marks चार मार्क्स सभी कैंडिडेट्स को मिलेंगे। NTA अगर इनको बोनस से डिक्लेयर कर देता है तो सभी कैंडिडेट को मिलेंगे, चाहे किसी ने अटेम्प्ट किया है नहीं किया है, किसी ने रॉन्ग आंसर दिया है तो भी ये सबको मिलेंगे। कहने का मतलब फिजिक्स का जो सेक्शन वन, सेक्शन ए का जो क्वेश्चन है स्टॉपिंग पोटेंशियल वाला, उसको उसके Bonus marks सभी कैंडिडेट्स को मिलेंगे। क्लियर? अब इसमें केमिस्ट्री का जो क्वेश्चन है, केमिस्ट्री का जो क्वेश्चन है ईएमएफ वाला, उसके चार Bonus marks उन्हीं कैंडिडेट्स को मिलेंगे जिन्होंने इसको अटेम्प्ट किया है, चाहे गलत आंसर दिया है, सही किया, कुछ भी आंसर दिया हो, लेकिन जिसने इसका आंसर दे दिया, अटेम्प्ट कर लिया, उसको इसके Bonus marks मिलेंगे। अगर किसी कैंडिडेट ने इसको अटेम्प्ट नहीं किया है तो उसके Bonus marks उसको नहीं मिलेंगे। अब नेक्स्ट में क्वेश्चन है बायोलॉजी का। बायोलॉजी का जो क्वेश्चन है ये भी बोनस है, क्योंकि इसमें जो पांचों ऑप्शन है ये पांचों ऑप्शन करेक्ट हैं, लेकिन इसमें ये नहीं लिखा है कि पांचों ऑप्शन करेक्ट है का कहीं ऑप्शन ही नहीं है। इसमें ओनली लिखा हुआ है, ओनली नहीं होता तो फिर भी हम इसको कंसीडर कर लेते हैं आंसर में। तो ये भी बोनस है। तो ये सेक्शन ए में है बायोलॉजी में, इसलिए ये भी सभी कैंडिडेट को Bonus marks मिलेंगे अगर NTA इसको डिक्लेयर क्लियर बोनस से डिक्लेयर कर देता है तो सभी को मिलेंगे, चाहे किसी ने अटेम्प्ट किया है या नहीं किया है। ये भी क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं बायोलॉजी का एक और क्वेश्चन है जिसमें बच्चों को ज्यादा डाउट है, हालांकि इसका क्लियर सी ऑप्शन आ रहा है, इसका ऑप्शन इसका टू आ रहा है, क्लियर सी है, लेकिन फिर भी स्टूडेंट को इसमें डाउट है। अगर NTA इसको इसके दो आंसर देता है, जैसे एट वाला भी देता है और टू वाला भी देता है, तो ये उन्हीं कैंडिडेट्स को मिलेंगे जिन्होंने इसको अटेम्प्ट किया है, जिसका आंसर टू दिया है उसको भी मिल जाएगा और एट दिया है उसको भी मिल जाएगा इसका जो फोर मार्क्स मिल जाएगा। बाकी अगर इसको दो आंसर नहीं देता है, NTA एक ही देता है इसका टू, तो वही कंसीडर किया जाएगा। अब इसमें डाउट ज्यादातर इसलिए नहीं है क्योंकि इसका आंसर टू ही आ सकता है, एट आने की संभावना नहीं है, क्योंकि इसमें जो पायरुविक एसिड है इसके बारे में ही पूछा है, एरोबिक के रेस्पिरेशन वगैरह का कुछ भी इसमें मेंशन नहीं किया है। अगर वो इसमें मेंशन होता, एरोबिक के रेस्पिरेशन इसमें मेंशन होता तो एट हो सकता था, लेकिन अभी इसका टू ही हो सकता है। लेकिन फिर भी देखते हैं NTA अगर इसके दोनों मानता है ऑप्शन तो ये उन कैंडिडेट को मिलेगा जिसने दोनों सही किया है, और अगर एक ही मानता है तो एक सही होगा और बाकी नेगेटिव हो जाएगा। तो ये डाउट में है, ये क्वेश्चन काफी स्टूडेंट को डाउट्स था इसके बारे में, इसलिए मैंने आपको बताया। अब हम उस नोटिस के बारे में बात करते हैं जो NTA ने दिया है और क्लियरली दे रखा है। तो जो NTA ने एडवाइजरी जारी की थी सेवनटीन्थ जुलाई को Exam के बारे में, उसमें नीचे क्वेश्चन पेपर के Bonus marks के बारे में दिया है। इसमें फोर सेक्शन ए के बारे में चार नंबर पॉइंट पर क्लियर लिखा गया है कि अगर किसी क्वेश्चन के एक से ज्यादा आंसर करेक्ट होते हैं या वो क्वेश्चन ही गलत हो जाता है, वो क्वेश्चन ही रॉन्ग हो जाता है, तो सभी कैंडिडेट्स को इसके Bonus marks मिलेंगे, चाहे किसी ने अटेंड किया हो या अटेंड नहीं किया हो। ये तो सेक्शन ए के बारे में बताया है, ये तो सबको मिलेंगे। तो मैंने आपको बता दिया है कि ये फिजिक्स का और बायोलॉजी के जो सेक्शन ए में क्वेश्चन है, दो मैंने बताए थे आपको, एक ए, दोनों बताए थे मैंने आपको, एक बायोलॉजी का और एक फिजिक्स का बताया था, तो इनके तो सभी को मिलेंगे। लेकिन जो केमिस्ट्री का क्वेश्चन है ईएमएफ वाला सेक्शन बी में है, वो उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगा। इसमें सेक्शन बी में देखो पॉइंट नंबर इसमें चार पर लिखा है कि अगर कोई क्वेश्चन रॉन्ग हो जाता है, इनकरेक्ट हो जाता है, तो उनको उसी, उन कैंडिडेट को मार्क्स मिलेंगे जिनको इसने अटेम्प्ट किया है। तो ये क्लियर है, मैंने सभी क्वेश्चंस के बता दिए हैं आपको और NTA का नोटिस भी यहाँ पर दिखा दिया है, आप समझ गए होंगे। इसके अकॉर्डिंग ही आप अपने Bonus marks कैलकुलेट कर लें। बाकी फाइनल NTA किसको बोनस देता है, किसके दो आंसर देता है, ये NTA के आंसर की आने के बाद ही डिक्लेयर होगा। NTA की आंसर की आएगी, उसके बाद उसको चैलेंज किया जाएगा और फाइनल आंसर की डिक्लेयर होने के बाद ही ये पता लगेगा कि कौन सा आंसर बोनस गया है, कौन सा क्वेश्चन बोनस है। ये सारा NTA पर डिपेंड करता है। मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है। मिलेंगे नए वीडियो की नई अपडेट के साथ, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।